नमस्कार, सबका स्वागत है, अभिनंदन है। आइए अपन बात करते हैं science की। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे में क्या मिलाया जाता है? स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे के अंदर क्या मिलाया जाता है? जल्दी से आप इसका आंसर दीजिए, जल्दी से आंसर दीजिए। स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे के अंदर क्या मिलाया जाता है? निकल, निकल या तांबा यानी कॉपर, जिंक या टिन, निकिल लोहा और टिन, एसएन या क्रोमियम या और निकिल। इनमें से स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए अपन लोहे के अंदर क्या मिलाते हैं? जल्दी से आंसर दीजिए। जिन लोगों का आंसर डी है उनका ये सही है, क्योंकि जो स्टेनलेस स्टील है उसके अंदर अपन क्रोमियम व निकल मिलाते हैं। क्रोमियम मिलाने का कारण है उसको कठोरता देना, यानी उसको कठोर बनाने के लिए अपन क्रोमियम और चमक के लिए अपन क्या मिलाते हैं? निकल मिलाते हैं। ओके, और देखिए कुछ धातुएं हैं, सॉरी मिश्र धातु है। जैसे मैं बात करूं पीतल की, पीतल जिसको याद रखने के लिए आप याद रखोगे पिताजी, हमेशा बोलते हो ट्रिक बताओ ट्रिक बताओ, तो अपन आज कुछ ट्रिकें बता देते हैं। पिताजी यानी पीतल को याद रखने के लिए आपको इसको याद रखोगे पिताजी को। पीतल जिस जो बनती है तांबा, तांबा प्लस जिंक से, तांबा प्लस जिंक, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं एक है कांसा, ठीक है। इसको याद रखने के लिए आप याद रखोगे कोटी, कॉपर यानी तांबा plus tin, plus tin, tin को एसएन से प्रदर्शित किया जाता है। फिर देखो एक है rolled gold, gold, rolled gold, जिसको बनाने के लिए अपन कॉपर प्लस एल्यूमिनियम यानी तांबा प्लस एल्यूमिनियम का यूज करते हैं। पिताजी यानी पीतल, तांबा प्लस जिंक। कांसा को याद रखने के लिए आप याद रखोगे कोटी, ठीक है। और रोल्ड गोल्ड यानी जो कृत्रिम सोना है वो है आपका कॉपर प्लस एल्यूमिनियम, ठीक है। एक पूछा जाता है फ्यूज तार, फ्यूज तार, फ्यूज तार के लिए आप ट्रिक याद रखोगे सिटी। सिटी के अंदर क्या करते हैं अपन, फ्यूज तार का यूज करते हैं। वैसे तो घरों के अंदर जो फ्यूज होते हैं उनके लिए अपन अलग एक मिश्र धातु का यूज करते हैं, ठीक है। उसके लिए आप याद रखोगे सिटी। सिटी का मतलब है सीसा, सीसा प्लस टिन, ठीक है। ये इतनी धातुएं आप यानी मिश्र धातु है वो याद रख सकते हो। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। प्रतिदीप्त बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? फ्लोरोसेंट ट्यूब के अंदर कौन सी गैस भरी जाती है? तो पहला है नियॉन, दूसरा है सोडियम, मरकरी या मर्क्यूरिक ऑक्साइड व neon, mercuric oxide plus neon. प्रतिदीप्त बल्ब के अंदर कौन सी गैस भरी जाती है? बिल्कुल, ये प्लेटलेट्स को अपन सफेद सोना कहते हैं ना, पीटी। प्लेटलेट्स को क्या, पीटी को अपन क्या बोलते हैं? सफेद सोना बोलते हैं ना। और सफेद सोना किसको बोलते हैं? जो कपास है, कपास को भी अपन क्या बोलते हैं? सफेद सोना बोलते हैं। और जो कपास के अंदर रेशे होते हैं वो किसके बने होते हैं? सेलुलोज के बने होते हैं। अब जल्दी से थर्टी सेवन का आंसर दीजिए, इसके अंदर क्या आंसर होगा?
चलिए इसके अंदर भी जो डी है वो ऑप्शन आपका सही है। इसके अंदर मर्क्यूरिक ऑक्साइड व नियॉन गैस भरी जाती है। मुख्यतः जितने भी बल्ब या ट्यूबलाइट वगैरह होती है उनके अंदर अपन अक्रिय गैसें भरते हैं। अक्रिय गैसें जैसे आपके helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये छह अक्रिय गैसें होती हैं जिन्हें अपन उत्कृष्ट गैसें भी कहते हैं, जो अठारहवें वर्ग के अंदर आती है। आवर्त सारणी का जो अठारहवां वर्ग है उन्हें अपन अक्रिय गैसें कहते हैं या शून्य वर्ग की गैसें कहते हैं। शून्य वर्ग के तत्व, वो सभी तत्व क्या है? अक्रिय गैसें है। अक्रिय गैसें का मतलब है वो किसी अन्य के साथ क्रिया नहीं करती हैं, यानी कन्य, किसी अन्य धातु के साथ क्रिया नहीं करती हैं, अतः इन्हें अपन क्या बोलते हैं? अक्रिय गैसें कहते हैं। अब देखो अक्रिय गैसों में जो वायुमंडल के अंदर है वो सर्वाधिक आर्गन पाई जाती है। आर्गन ये पाई जाती है 0.93 परसेंटेज पाई जाती है। और आपन सबको पता है नाइट्रोजन कितनी पाई जाती है, 78% पाई जाती है। जो ऑक्सीजन है वो कितनी पाई जाती है, 21% पाई जाती है। उसके बाद आर्गन का नंबर आता है वो 0.93% पाई जाती है। और जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है तो आप इसका ध्यान रखोगे, ये पाई जाती है 0.03% क्या पाई जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है अपने वायुमंडल के अंदर। चलिए फिर अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लहसुन के अंदर जो गंध होती है उसका कारण आपको बताना है। लहसुन के अंदर जो गंध होती है उसका कारण क्या है? बिल्कुल जिनका भी सल्फर गैस है, वह सल्फर जो यौगिक है जिसके कारण लहसुन और प्याज के अंदर जो गंध होती है वह सल्फर के कारण होती है। ठीक है, फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी परमाणु में उप परमाणु नहीं अपन कहेंगे, अवपरमाणु कण कहेंगे, है ना, अवपरमाणुक कण, अवपरमाणुक कण नहीं है, अवपरमाणुक कण भी कह सकते हैं या अपन कह सकते हैं मूलभूत, मूलभूत कण, मूलभूत कण नहीं है, यानी किसी भी परमाणु का अपरमाणुक कण नहीं है। यानी जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से आपका जो आ, किसी भी परमाणु के अंदर मूलभूत कण पाए जाते हैं उनमें से जो ऑप्शन में है नहीं वाला चुनना है अपन को, तो आप जल्दी से इसका आंसर दीजिए। बिल्कुल, ये जीनॉन ये क्या है? एक अक्रिय गैस है, इसे अपन बोलते हैं बोलते हैं अजनबी गैस, अजनबी या स्ट्रेंजर गैस, ठीक है। और ये तीनों क्या है? अपरमाणुक कण है, या इन्हें अपन बोलते हैं मौलिक कण या मूलभूत कण, ठीक है। और इनका जो अपवाद है वह है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के अंदर जो प्रोटियम है उसके अंदर न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता है, एच वन एच। यदि आप इसके अंदर न्यूट्रॉन निकालोगे तो इसके अंदर न्यूट्रॉन अनुपस्थित होता है, ठीक है। ये आप इसके साथ याद रखोगे। न्यूट्रॉन यानी जो हाइड्रोजन है उसके अंदर न्यूट्रॉन अनुपस्थित होता है। फिर अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसको क्वेश्चन को अपन थोड़ा सुधार लेते हैं। किसी उदासीन परमाणु में, किसी उदासीन परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या किसके बराबर होती है?